हाय फ्रेंड्स, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MPSUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश डेली करंट अफेयर की सीरीज़ 143 के बारे में। और यहाँ पर आज हम डिस्कस करेंगे 22 दिसंबर 2020 के मध्य प्रदेश करंट अफेयर के बारे में। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में तेंदुए की आबादी की स्थिति रिपोर्ट 2018 जारी की गई है, मध्य प्रदेश को इसमें कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा पहला। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इससे हम यहाँ पर देखेंगे तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर ने भारत में तेंदुए की आबादी की स्थिति रिपोर्ट 2018 दिल्ली में जारी की है और इसमें मध्य प्रदेश में पहला स्थान 3421 तेंदुए मिले हैं और देश भर में तेंदुए की संख्या 12,852 हो गई है। अगर हम यहाँ बात करें तो पूरे भारत में एक चौथाई से अधिक तेंदुए मध्य प्रदेश में हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन करने से पहले मैं बता दूं कि परीक्षा ऐप पर टेस्ट सीरीज़ और वीडियो कोर्सेज अवेलेबल हैं। अगर आप उनके माध्यम से मध्य प्रदेश और अन्य स्टेट और स्टेट लेवल एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो अभी इसमें 31 दिसंबर तक 50% का फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है, तो आप लोग ऑफर का लाभ उठाएं। कूपन कोड यूज़ करें एम सक्सेस फिफ्टी, तो आपको 50% ऑफ मिल जाएगा। और परीक्षा ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में प्रदेश के किस जिले में 25 से 31 दिसंबर तक सुशासन सप्ताह मनाया जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, हरदा। कृषि मंत्री श्री कमल पटेल ने हरदा में कलेक्टर और जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालक अधिकारी को पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाने के साथ ही 31 दिसंबर तक सुशासन सप्ताह मनाने के निर्देश दिए हैं। और साथ ही इन्होंने कहा है कि सुशासन सप्ताह में हर हितग्राही को उनकी पात्रता के अनुसार घर पहुंचकर लाभ पहुंचाना सुनिश्चित किया जाएगा। इसके अंतर्गत अनुसूचित जाति, जनजाति वर्ग के व्यक्तियों के जो गरीबी रेखा से नीचे के कार्ड वगैरह हैं वो, और जो जाति के अनुसार जो इनके कार्ड रहते हैं, जिनकी योजनाओं, विभिन्न योजनाओं के जो लाभ धारक हैं और उनके जो कार्ड बनाए जाते हैं उनका लाभ पहुंचाया जाएगा। विधवाएं को पेंशन वगैरह दी जाती है, उनके जो कार्ड बनाए जाते हैं, ये सब कार्य इसके अंतर्गत किए जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर हम बात करें तो हाल ही में मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री श्री ओम प्रकाश सकलेचा ने Madhya Pradesh electronic development corporation के किस पद का कार्यभार ग्रहण किया है? तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, अध्यक्ष।
यहाँ पर अगर हम बात करें तो विज्ञान और एवं प्रौद्योगिकी मंत्री श्री ओम प्रकाश सकलेचा ने 21 दिसंबर को मध्य प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के अध्यक्ष पद का कार्य, अध्यक्ष का कार्यभार ग्रहण किया है। तो ये आपको याद रखना है और डेट आपको याद रखनी है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में प्रदेश के भूतपूर्व मुख्यमंत्री श्री मोतीलाल वोरा के निधन पर उनके सम्मान में प्रदेश में कितने दिनों का राजकीय शोक घोषित किया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा थ्री। यहाँ पर अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की इनके बारे में तो भूतपूर्व मुख्यमंत्री श्री मोतीलाल वोरा के निधन पर उनके सम्मान में प्रदेश में तीन दिनों का राजकीय शोक घोषित किया गया है और राज्य शासन द्वारा जारी आदेश में 21 दिसंबर से 23 दिसंबर 2020 तक राजकीय शोक के दौरान प्रदेश भर में राष्ट्रीय ध्वज झुका रहेगा और राजकीय शोक के दौरान प्रदेश में कोई भी शासकीय मनोरंजन कार्यक्रम आयोजित नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट आप यहाँ पर है फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार की कौन सी योजनाओं को बंद किया गया है? अगर हम यहाँ पर बात करें तो option number C sorry D यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, उपयुक्त सभी। मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना और मुख्यमंत्री कृषि उद्यमी योजना। मध्य प्रदेश सरकार ने इन योजनाओं को अभी आकस्मिक रूप से बंद कर दिया गया है। इनकी रजिस्ट्रेशन वगैरह जो प्रोसेस होती है वो क्लोज कर दिए गए हैं। जो नए रजिस्ट्रेशन है इनके वो बंद किए गए हैं क्योंकि इन योजनाओं में सुधार किया जाएगा और उसके बाद इनको फिर से शुरू किया जाएगा। ठीक है, तो नए रूप से भी इनको शुरू किया जा सकता है, नई योजनाएं बनाकर या इन्हीं योजनाओं पे फिर से सुधार करके शुरू किया जा सकता है। तो ये आपको याद रखना है। अगर हम यहाँ पर बात करें मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना की, तो दसवीं पास 18 से 40 वर्ष आयु के युवक इस योजना के लिए पात्र होते हैं और इसमें 10 लाख रुपए से लेकर 2 करोड़ रुपए तक का लोन दिया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर है मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। तो इस योजना में 18 से 45 वर्ष के युवा पात्र होते हैं और व्यवसाय के लिए 50,000 से 10 लाख रुपए तक का लोन इसमें दिया जाता है। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो है मुख्यमंत्री कृषि उद्यमी योजना। तो इसमें किसानों के बच्चों के लिए ये योजना थी और अभी मतलब ये योजना होती है और इसमें दसवीं पास 18 से 45 वर्ष के युवा पात्र होते हैं और इसमें पचास हज़ार से दो करोड़ रुपए तक का कर्ज दिया जाता है।
इसमें 18 लाख रुपए तक का अधिकतम अनुदान दिया जाता है और पुरुषों को लोन राशि पर लगने वाले ब्याज पर पाँच प्रतिशत और महिला उद्यमी को छः प्रतिशत ब्याज की सब्सिडी इसमें दी जाती है। और मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें, मतलब इससे करीब 1.50 लाख लोगों को रोजगार मिला है, करीब मतलब डेढ़ लाख लोगों को। और बैंकों में प्रदेश भर से सरकार को बीस हज़ार आवेदन इस वर्ष भेजे गए हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में गायत्री परिवार का हरिद्वार पहुंचा आपके द्वारा अभियान का शुभारंभ मध्य प्रदेश के किस मंत्री द्वारा किया गया है? तो ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, ये योजना हरिद्वार पहुंचा आपके द्वार, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर है, विश्वास सारंग। अगर हम यहाँ पर बात करें तो गायत्री परिवार का हरिद्वार पहुंचा आपके द्वार का अभियान का शुभारंभ 20 दिसंबर को मंत्री विश्वास सारंग ने देव परिवार निर्माण संकल्प पत्र जारी कर किया है और इस मौके पर पूर्व सांसद कैलाश नारायण सारंग को श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए हैं। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर है सेवेंथ नंबर क्वेश्चन, हाल ही में कब मलखम्ब को खेलो इंडिया यूथ गेम में शामिल किया गया है? तो ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आप जरूर अच्छे से याद रखना कि मलखम्ब को कब ये खेलो इंडिया यूथ गेम्स में शामिल किया गया है, तो 19 दिसंबर 2020 को। अगर हम यहाँ पर बात करें तो मलखम्ब को खेलो इंडिया यूथ गेम्स में शामिल कर लिया गया है और केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने रविवार सॉरी किरण रिजिजू ने 19 दिसंबर 2020 को गतका, मलखम्ब, कलरीपयट्टू और थांगता के नेशनल यूथ गेम्स में शामिल करने की घोषणा की है। तो अभी जो किरण रिजिजू हैं हमारे केंद्रीय खेल मंत्री, इन्होंने चार खेलों को, ठीक है, चार खेलों को खेलो इंडिया यूथ गेम्स में शामिल किया है। इन चार खेलों के नाम मैंने आपको बताए हैं, जिसमें है गतका, मलखम्ब, कलरीपट्टू और थांगता। और अगर इसमें हम बात करें तो मलखम्ब हमारा मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का खेल है, ठीक है, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट था ये क्वेश्चन, तो यहाँ पे मैंने ये रखा है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और इन चारों खेलों को 19 दिसंबर 2020 को खेलो इंडिया यूथ गेम्स में शामिल किया गया है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो मलखम्ब मध्य प्रदेश का राज राजकीय, ठीक है, राजकीय खेल है और ये आपको याद रखना है। और मलखम्ब की शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो महाराष्ट्र से हुई थी, ये भी आपको इससे याद रखना है। और ये खेल चौथे सीजन से खेले जाएंगे और इन यूथ गेम्स में इन यूथ गेम्स मतलब इन्हें यूथ गेम्स में शामिल करने से मेडल होप बढ़ी है और ये चारों खेल देश के अलग अलग हिस्सों का प्रतिनिधित्व करते हैं। और काल कल कलरिपयट्टू की शुरुआत कहाँ से हुई है? कलरिपयट्टू की तो केरल से हुई है, ठीक है, इसीलिए कल कलरिपयट्टू इसका नाम रखा गया है, तो ये आपको याद रखना है। और मलखम्ब मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा खेला जाने वाला खेल है, तो ये भी आप इसके बारे में याद रखेंगे। और एक और क्वेश्चन आपको याद रखना है मलखम्ब से कि देश में पहले द्रोणाचार्य अवार्डी मलखम्ब में कोच हैं योगेश मालवीय, और इनका संबंध कहाँ से है? तो इनका संबंध मध्य प्रदेश से है, ठीक है, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, योगेश मालवीय। आज की सीरीज़ हमारी यहीं कंप्लीट होती है और अगर आप लोग E-BOOKS के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं तो लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ जाकर इनको परचेज़ कर सकते हैं। मध्य प्रदेश CURRENT AFFAIRS की E-BOOK है, इंग्लिश में जनवरी टू सितंबर, हिंदी में जनवरी टू अगस्त की है और मंथली मैगजीन भी अवेलेबल है अगस्त मंथ की। और मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान यानी MPGK के 1000 प्लस MCQ Hindi English में अवेलेबल है, previous year Exam Paper के कलेक्शन है और भी अन्य जैसे Hindi English math reasoning general management general computer general science वगैरह सभी की E-BOOKS अवेलेबल हैं जिसमें आपको MCQ मिल जाएंगे, ठीक है। तो सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप लोग whatsapp कर सकते हैं इस नंबर पर। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.